Section 138 of the NI Act जो कि CHEQUE BOUNCE के ऊपर डील करता है, ये criminal offence है। अभी हाल ही में ही honourable Supreme Court of India ऐसा एक फैसला सुना है जो आम जनता के डे टू डे लाइफ पर जरूर इफेक्ट करेगा। अब ये प्रभाव विस्तार करने वाली जो इफेक्ट है, हम सभी लोगों को इसको पालना भी करना पड़ेगा, क्योंकि ऐसा जो रूलिंग है ना, वो कभी-कभी ये भी प्रूव कर देता है justice delayed means justice denied. So hi everyone, मैं हूं Adv Papia और आप देख रहे हो Decode The Law, जहां पर सिंपल लैंग्वेज में कानूनी ज्ञान आप तक पहुंचाया जाता है ताकि आप लोगों को जागरूक बनाया जा सके, और यही मेरा चैनल का उद्देश्य है। तो एक लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और जरूर इसको शेयर कीजिएगा। अब honourable Supreme Court of India के judgement के साथ डिसरिस्पेक्ट जता नहीं रही हूँ, पर सिंपली मैं अपना ओपिनियन भी मैं आपको बताऊंगी। तो आइए चलिए जान लेते हैं। सबसे पहले section 138 of the NI Act में जब भी कोई CHEQUE BOUNCE होता है, आप एक क्रिमिनल कंप्लेंट जाकर के फाइल करते हो। सो मैजिस्ट्रेट के पास सुनवाई होती है, फिर मैटर आगे हाई कोर्ट, Supreme Court, इस तरीके से प्रोसेस होता है। तो केस का नाम है Rakesh Ranjan Srivastava versus state of Jharkhand and other. ये केस में हुआ क्या था, 2 करोड़ 20 लाख रुपए की एक CHEQUE BOUNCE हो गया था। तो केस का फैक्ट्स कुछ यूं है, जब ट्रायल कोर्ट में केस पहुंचा ही था तब एक एप्लीकेशन फाइल किया गया interim compensation. अभी से ध्यान से समझिएगा, क्योंकि interim compensation वाली केस ना बहुत डिफिकल्ट, खतरनाक हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर आपको कोर्ट को सेटिस्फाई करना पड़ता है, संतुष्ट करना पड़ता है, ताकि वो कोई interim compensation ग्रांट कर दे। अब ये जो अमाउंट है ये 20% तक जा सकता है, जो अमाउंट बाउंस हुआ है उसका 20%। इसके हिसाब से अगर देखा जाए यहाँ पर अमाउंट था 2 करोड़ 20 लाख रुपए, सो 44 लाख के आसपास हो जाता है interim compensation. अब ऐसे में हुआ क्या था, देखिए ट्रायल कोर्ट के पास जब भी एप्लीकेशन डाला गया interim compensation के लिए, trial court interim compensation pass कर देते हैं। सो सीधे सीधे एक्यूज्ड को ऑर्डर दे दिया जाता है, अभियुक्त को, कि आप interim compensation डिपॉजिट कर दो, फिर हम आपके आगे बात सुनेंगे। और यहीं पर मैटर पहुंच जाता है हाई कोर्ट के पास। हाई कोर्ट भी क्या करते हैं, ट्रायल कोर्ट के ऑर्डर के साथ समर्थन जता देते हैं कि हाँ ठीक है, interim compensation आपको देना पड़ेगा, फिर आपकी बात आगे सुनी जाएगी। पर असल जिंदगी में ना बात कभी कुछ जो चीज़ दिखता है वो होता नहीं है, क्योंकि जेन्युइन केसेस डेफिनेटली है, इसी के साथ ही साथ फॉल्स केसेस भी होता है, क्योंकि फॉल्स केसेस में होल्डर इन ड्यू कोर्स उनका रोल भी चला आता है। पर यहाँ पर क्या हुआ था, हाई कोर्ट के ऑर्डर आने के बाद ही मैटर चला जाता है Supreme Court के पास। ऑनरेबल Supreme Court दोनों पक्ष के बात को डिटेल में समझे, समझ करके बोले justice Abhay Oka and justice Ujjal Bhuyan judgement पर 5 गाइडलाइन पास किए। अब ये 5 गाइडलाइन किस चीज के ऊपर आधारित है ये डिटेल में समझिए, क्योंकि यहीं पर अगर आप कंप्लेनेंट हो या फिर अगर आप कोई अभियुक्त हो, एक्यूज्ड हो, आपको अपने फेवर में लेना है और काम में लगाना है। प्राइमा फेसी यानी कि प्रथम दृष्टिया, मतलब एक बारी में देखकर ही आपको लग रहा है यहाँ पर जेन्युइन केस बनता है। लीगली एनफोर्सेबल डेट यानी कि पैसा देने के लिए आप बाध्य हो, ये साबित हो चुका है, या फिर हम लोग इस चीज को दिख सकते हैं।
ऐसा चीज़ों को कंसिडर करना बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। तो सबसे पहला, जब भी कोई इंटरिम कंपनसेशन वाली बात आएगी, सबसे पहले प्रथम दृष्टिया प्राइमा फेसी केस बन रहा है या फिर नहीं, ये कंसिडर करना पड़ेगा, नंबर वन। इसी के साथ अभियुक्त कैपेबल है पैसा देने के लिए या फिर नहीं, इसको भी देखना पड़ेगा, क्योंकि अक्सर देखा जाता है एक्यूज्ड के पास कोई कैपेबिलिटी नहीं होता है कि वो पैसा पे कर सके, यानी कि वो दिवालिया हो गया है, बैंकरप्ट हो गया है। नंबर टू, ये कहा गया जब भी कोई कंप्लेंट आया है cheque bounce case में 138 में, तो ये केस तुरंत आने के बाद ही कंप्लेनेंट पार्टी को कोई अधिकार नहीं मिल जाता है इंटरिम कंपेंसेशन ग्रांट करवाने का। नंबर थ्री, अपने थर्ड पॉइंट पर Supreme Court ये बताए कि डिफेंस कितनी मजबूत है। डिफेंस पार्टी ये मजबूती से प्रूव करने में सक्षम हो जाते हैं और ये प्रशंसनीय है। वहां पर हम लोगों के पास डिस्क्रिशनरी पावर आ जाता है, कंपनसेशन ग्रांट करवाएंगे या फिर नहीं, यानी रिफ्यूज भी कर सकते हैं। और इसी के साथ डिफेंस पार्टी जो रिप्लाई फाइल करेंगे उसको भी कंसिडरेशन पर लेना पड़ेगा, डिफेंस कितनी मजबूत है वो भी देखना पड़ेगा। चौथा पॉइंट, मजिस्ट्रेट अगर ये कंक्लूजन पर आ जाते हैं कि हाँ मैं यहाँ पर इंटरिम कंपेंसेशन ग्रांट करवाऊंगा, आदेश कर सकता हूँ, वहां पर मजिस्ट्रेट को अपना माइंड, जुडिशियल माइंड लगा करके ये देखना पड़ेगा कि क्वांटम ऑफ द कंपेंसेशन यानी कि अमाउंट कितनी होनी चाहिए, ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए और कम भी नहीं होनी चाहिए। कोई भी प्रकार की रिलेशनशिप, संपर्क बिटवीन कंप्लेनेंट और एक्यूज्ड के बीच में है या फिर नहीं, ट्रांजैक्शन किस तरीके से हुआ था, रेलिवेंट फैक्टर्स क्या है, क्योंकि relevant factors case to case vary कर जाता है, इसको भी ध्यान में रखना है। लास्ट और आखिरी पॉइंट पर Supreme Court ये बताए दैट ये जो सारा का सारा पैरामीटर्स, गाइडलाइंस हम लोग दे रहे हैं ये एग्जॉस्टिव नहीं है, केस टू केस चेंज कर जाएगा तो उस फैक्टर्स को भी ध्यान में रखनी पड़ेगी। अभी यहाँ पर honourable Supreme Court of India एक स्टेप और आगे बढ़ करके ये बोले that article 14 of the constitution of India, article 14 equality की बात करता है और यहीं पर आपका दोष प्रमाण होने से पहले ही, एस्टैब्लिश होने से पहले ही आपको यहाँ पर दोषी बनाया दिया जा रहा है। तो इससे क्या होगा, केस के आखिर तक पहुंच करके जो सजा मिलती है ना, वो क्या हो रहा है, बीच में ही दिया जा रहा है। सो कंपेंसेशन की ऑर्डर अगर पास कर दिया जाएगा तो केस के बीच में ही एक्यूज्ड को सजा मिल जा रहा है। यहीं पर आपके लिए जस्ट अ सजेशन, तो क्या समझ में आया आपको, डिफेंस मजबूत होनी पड़ेगी इस तरीके के केस के लिए। सबसे पहला defence section 143 capital A subsection 1 of the negotiable instrument act पर यह कहा गया है मे, एम ए वाई मे, मे यानी कि कोर्ट के पास डिस्क्रिशनरी पावर है, और shall, S H A double L, shall, इसका मतलब होता है मैंडेटरी। तो शैल यहाँ पर इस्तेमाल नहीं किया गया है धारा में, तो शैल इस्तेमाल किया नहीं गया है, मे इस्तेमाल किया गया है। तो कोर्ट के पास पावर चला जाता है कि मुझे ग्रांट करना है या फिर नहीं। तो इस तरीके से आपको डिफेंस लेना है, क्योंकि कानूनी जो शब्द है ना वो आम जनता के मन में उतना ज़्यादा घुसेगा नहीं। तो इसीलिए मैं सिंपल लैंग्वेज में आपको बता रही हूँ, क्योंकि एक शब्द कानून का वो पूरा मतलब चेंज करके रख देता है, आपको पता ही नहीं चलेगा कि केस मेरे हाथ से कब निकल गया। तो कानून के भाषा के ऊपर ध्यान देना बहुत जरूरी हो जाता है। Interim compensation case negotiable instrument act section 138 में बहुत ही लैंडमार्क डिसीजन ये बनने वाला है, तो ये गाइडलाइंस को जरूर याद रखिएगा। ये कहते हैं सुप्रीम कोर्ट अपने डिसीजन पर बोले trial court and high court गलत तरीके से इंटरिम ऑर्डर पास किए। अगर हम लोग इस तरीके से ही ऑर्डर पास करते रहे ये अनफेयर हो जाएगा और इसी के साथ हो जाएगा आर्बिट्रेरी, यानी कि दोष प्रमाण होने से पहले ही उनको सजा के तौर पर कंपेंसेशन दिया जा रहा है। इनोसेंट अनटिल प्रूवन गिल्टी। और यहीं पर सुप्रीम कोर्ट सीधे सीधे ट्रायल कोर्ट को डायरेक्ट किए, आप फ्रेश तरीके से इस एप्लीकेशन को देखिए। 10 लाख रुपए जो इंटरिम कंपेंसेशन के तहत आप देने के लिए बोले हो वो अभी ट्रायल कोर्ट के पास ही जमा रहेगा। सिर्फ इससे काम नहीं चलेगा, मेरिट के ऊपर फोकस करना पड़ेगा, केस का जो मेरिट है उसके ऊपर जजमेंट पास करनी पड़ेगी। और अपील को कर देते अलाउ और इम्प्यून्ड ऑर्डर को कर देते सेट असाइड, खारिज। और बाकी रहा मेरी ओपिनियन की बात, मैं ना कुछ 50-50 हूँ इस केस के ऊपर, 100% मैं अपनी समर्थन नहीं दिखा पा रही हूँ, क्योंकि जेन्युइन केस में पार्टीज को सफर करते हुए मैंने बहुत देखा है। और जहां पर होल्डर इन ड्यू कोर्स, मतलब जहां पर, आ, सिर्फ चेक को भेजने के लिए एक इंसान के द्वारा दिया गया है, उनके तरफ कोई लाइबिलिटी ही नहीं बनती है, वो केस को भी मैंने देखा है। तो 50-50 हूँ। आपका ओपिनियन क्या है कमेंट सेक्शन में जरा बताना प्लीज। तो अगर इस वीडियो से कोई वैल्यू मिला है जरूर इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।